Hello everyone, welcome to Beat the Street. आज हम एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक के बात बारे में बात करने वाले हैं, जो कि हम व्यूअर्स की डिमांड पे बना रहे हैं। जी हाँ, DHFL के FD HOLDERS और DHFL के NCD HOLDERS. हमें बहुत सारे लोगों ने कमेंट में लिखा कि हमें कितना मिलेगा, FD HOLDERS हो या NCD HOLDERS हो, और हमें पता है कि उनकी प्रॉब्लम कितनी है, क्योंकि वो एक ऐसे कैटेगरी के इन्वेस्टर्स हैं या स्टेक होल्डर्स हैं जिन्हें सबसे ज़्यादा नुकसान हो रहा है। और ये सब बातें बहुत सारी गलत भी हो रही हैं, कुछ गलत भी हैं, कुछ सही भी हैं। और इस वीडियो में हम आपको सारी बातें बताएंगे, आपको कितना मिलेगा ये भी बताएंगे, बाकियों को कितना मिल रहा है ये भी बताएंगे, आपके लॉयर क्या कह रहे हैं हम ये भी बताएंगे, और हम ये भी बताएंगे इन केस में आगे क्या होने वाला है और कैसे आप अपनी recovery की परसेंटेज को बढ़ा सकते हैं, आपके पास क्या-क्या legal options है। ये स्पेसिफिकली वीडियो हम लोग NCD और FD HOLDERS के लिए बना रहे हैं। तो अगर आप FD और NCD HOLDERS हैं तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबा लीजिए। लगातार ये हमारा दूसरा वीडियो है DHFL पे। इससे पहले अगर एक वीडियो और था जो कि DHFL के रिजोल्यूशन प्लान था, ये वीडियो भी हमने सबसे पहले यूट्यूब पर हम लोग ने डाला था। तो अगर आप इसी तरह की DHFL से अपडेट से जुड़े रहना चाहते हैं तो हमारे चैनल का बेल आइकन बिल्कुल दबा के रख लीजिए। चलिए हम सीधा आप लोग का टाइम वेस्ट ना करते हुए DHFL के FD HOLDERS की recovery परसेंटेज के बारे में बात करते हैं। देखिए, ओवरऑल आपको जो recovery परसेंटेज है वो सभी कैटेगरी के लिए अलग-अलग है। सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा आपके साथ क्या प्रॉब्लम हो रही है। आप लोग का जो COC यानी कमेटी ऑफ क्रेडिटर्स, जो पूरी डिसीजन मेकिंग पावर है, जो डिसीजन मेकिंग बॉडी है, उसके अंदर आप लोग का 6.5% करीबन 6.15% ही से है। यानी आप लोग का जो रिप्रेजेंटेशन रेशो है, परसेंटेज है, वो केवल 6.5% है, बाकी दूसरे स्टेक होल्डर्स है। सबसे ज़्यादा जो रिप्रेजेंटेशन है वो बैंक्स का है। और मैं आपको बताना चाहूँगा FD HOLDERS और NCD HOLDERS ने इस रिजोल्यूशन के प्लान के अगेंस्ट में वोट किया है। एक भी जो साढ़े छः प्रतिशत वोट्स हैं वो सारे के सारे इस प्लान के अगेंस्ट में गए। लेकिन जैसा कि बैंक्स का यहाँ पे ज़्यादा वो था तो करीबन माना जा रहा है कि पिचासी से पचानवे प्रतिशत से ये रिजोल्यूशन प्लान पास हुआ है। तो आप समझ सकते हैं कि आप लोग का जो से है वो बहुत कम है, साढ़े छः परसेंट के करीबन वोट्स है आपके पास, लेकिन आप उससे पूरी की पूरी यहाँ पे डील को ब्लॉक नहीं कर सकते। लेकिन हम आपको बताएंगे आप लोग कैसे इस डील को ब्लॉक कर सकते हैं और आखिर में रूल्स क्या कहते हैं, लॉ क्या कहता है। सबसे पहले आपकी recovery के बारे में बात करते हैं। कुछ चार तरह की कैटेगरी बनाई गई है जो प्लान्स में है। कैटेगरी वन, दो लाख तक की जो FD और NCD HOLDERS हैं उन्हें पूरा पूरा पैसा दिया जाएगा, प्रिंसिपल अमाउंट कैश में पे, पेमेंट होगा, उन्हें इंटरेस्ट नहीं मिलेगा। उसके बाद अगर हम बात करते हैं तो कैटेगरी टू यानी दो लाख से पाँच लाख, इन्हें फोर्टी थ्री परसेंट पैसा जाए पैसा दिया जाएगा, प्रिंसिपल अमाउंट, इंटरेस्ट नहीं मिलेगा। अभी फिफ्टी सेवन परसेंट का आप लोग को यहाँ पे नुकसान है। उसी के अलावा पाँच से दस लाख में भी सेम चीज़ है, यही कैटेगरी रखी गई है, दोनों को कैश में पेमेंट किया जाएगा। अभी कैश में पेमेंट कब तक होगा, ये एक बहुत बड़ा सवाल है, बहुत जनों ने पूछा था। देखिए अभी ये जो लीगल, अभी तो सबसे पहले ये सीओसी ने अप्रूव किया है, इसके बाद इसमें बहुत सारे लीगल केसेस आने बाकी हैं जिसके बारे में भी हम बात करेंगे। और जैसे ये प्लान एनसीएलटी में अप्रूव होगा तो अगर नेशनल कंपनी लॉ ट्रिब्यूनल में अपील चली गई या सुप्रीम कोर्ट में अपील चली गई तो ये बहुत लंबा प्रोसेस है। अभी आप मान के चलिए आपको इस साल के एंड में पैसा मिलेगा। देखिए ये आगे इसमें बहुत सारी अपील्स होने वाली है, जैसा कि मैं इसके बारे में और बात करूंगा, कुछ अपील्स एनसीडी और एफडी होल्डर्स के लिए भी है, तो ये हो गई। और जो 10 लाख से ज़्यादा वाले हैं उनको प्रो राटा बेसिस पे दिया जाएगा after settling other categories. Other categories मतलब बाकी सभी लोगों को पैसा देने के बाद, जैसे बैंक्स के मान लीजिए अगर बैंक्स को इतना देना है, इतना प्रतिशत देना है, उसके बाद अगर कुछ बचता है, कोई मोर recovery होती है किसी भी तरह की से, तो उन लोग को यहाँ पे प्रो राटा बेसिस पे दिया जाएगा। यानी 10 लाख से ज़्यादा वाले जो F D N C D holders है वो सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम में होंगे। और सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये भी है कि उनको केवल कैश में नहीं दिया जाएगा, उन्हें सिक्योरिटीज़ दी जाएंगी। सिक्योरिटीज़ का मतलब क्या हुआ, देखिए जैसे अभी आपने एनसीडी होल्ड कर रखे डिबेंचर, वैसे ही आपको पिरामल ग्रुप के यहाँ पे डिबेंचर्स मिल जाएंगे। तो इस तरीके की चीज़ें होने वाली है। ये पूरा हमारा पेमेंट स्ट्रक्चर है। लेकिन ये वीडियो यहाँ खत्म नहीं होता है। अगर आप एनसीडी एफडी होल्डर से पूरा वीडियो देखिएगा, आपकी जानकारी के लिए हम लोग बहुत सारी चीज़ें बताने वाले, लॉयर के बारे में भी बात करेंगे और आपके लिए जो एक और बंदा है जो काम कर रहा है उसके बारे में भी बात करेंगे। सबसे पहले जानते हैं लोग बाकी लोगों को कितना मिल रहा है। देखिए टर्म लोन जो कि अट्ठाईस हज़ार करोड़ के हैं और सिक्योर्ड एनसीडी जो बयालीस हज़ार पाँच सौ नब्बे करोड़ के हैं। आप देख सकते हैं recovery कितनी कम है। अगर आप देखेंगे तो केवल बत्तीस पॉइंट आठ प्रतिशत की यहाँ पे recovery है। और जो डिपॉजिटर्स हैं उन्हें कितना मिल रहा है भैया, डिपॉजिटर्स को 23% मिल रहा है। अनसिक्योर्ड एनसीडीज़ को तो केवल 1.25% मिल रहा है। और एक्सटर्नल कॉमर्शियल बोरिंग यानी आप मान सकते हैं बाहर के जो बैंक्स हैं उन्हें कितना मिल रहा है, उन्हें भी 32% मिल रहा है। और मसाला बॉन्ड्स जो हैं उन्हें भी 32.8% मिल रहा है। तो यहाँ पे प्रॉब्लम क्या आ रही है कि अभी ये जो recovery परसेंटेज अभी ये अपडेट हुआ है, मतलब जिन जिन के पास खबरें आती जा रही है वो वो मीडिया रिपोर्ट्स डालती जा रही है। ये ब्लूमबर्ग क्विंट का है और ये सबसे ज़्यादा नया है और सबसे ज़्यादा मेरे को लग रहा है कि ये सबसे ज़्यादा सही भी है। अभी रिजोल्यूशन प्लान जैसे ही अपलोड होगा हमें एकदम फाइनल डिटेल्स मिल जाएंगी। हो सकता है ये प्रतिशत चेंज हो जाए। जैसे हमारा आखिरी वीडियो में हमने 43% की recovery बताई थी बैंक्स में, क्योंकि तब मीडिया में खबरें ये थी और अभी कुछ आ रही हैं, कुछ और भी आ सकती हैं, लेकिन आप मान के चलिए मोटा मोटी इतना पैसा मिलेगा। और अभी इसके बारे में आगे बात करते हैं। सबसे इंपॉर्टेंट प्लान, क्या ओक ट्री की बिड जो थी उसमें आपको ज़्यादा मिलता, ओक ट्री कैपिटल जो सेकंड कंटेंडर था उसमें ज़्यादा मिलता, या अडानी की बिड में ज़्यादा मिलता? जी नहीं, आप लोग को भी लगभग इतना ही पैसा मिलने वाला था। अभी एक और केस की बात करते हैं जहाँ पे एफडी होल्डर्स और एनसीडी होल्डर्स को बचाया गया था। देखिए लक्ष्मी विलास के केस में जो बैंक बंद हो गया है उसके केस में एफडी होल्डर्स को पूरा पेमेंट किया गया था और बॉन्ड होल्डर्स और एनसीडी होल्डर्स को यहाँ बॉन्ड होल्डर्स को यहाँ पे जीरो पेमेंट मिली थी। और उसी के साथ येस बैंक में भी ऐसा ही हुआ है, एफडी होल्डर्स को पूरा पैसा दिया गया है। और यहाँ पे ये भी बात हुई है कि जहाँ जहाँ पे पैसा नहीं मिला, यानी बॉन्ड होल्डर्स और एनसीडी होल्डर्स को, येस बैंक और लक्ष्मी विलास में, उन लोग ने भी अपील फाइल करी है। तो ये आपके लिए एक बहुत बड़ा कंटेंशन का पॉइंट है कि जब उन दो बैंक्स को मिल रहा है तो हमें भी मिलना चाहिए। मैं ऐसा नहीं बोल रहा कि बैंक और एनबीएफसी सेम होता है, लेकिन ये एक बहुत बड़ा लीगल इशू है। सभी एफडी और एनसीडी होल्डर्स तो सेम ही है। एक छोटा डिपॉजिटर है, वो उसको इतना नहीं पता होता है कि सामने येस बैंक में पैसा लग रहा है या वो एनबीएफसी है या वो बैंक है, उसके साथ आगे क्या होने वाला है। लक्ष्मी विलास का केस तो एक ही दिन में ख़त्म हो गया, वो आए और उन लोग ने बैंक बंद कर दिया। तो ये सब तरह की चीज़ें हैं जो शायद सुप्रीम कोर्ट में जब ये केस जाएगा और ये सब बातें आएंगी, ये आपके लॉयर को भी पता है कि यस येस बैंक में और लक्ष्मी विलास में क्या क्या हुआ है, तो ये सब चीज़ें वहाँ पे शायद कंसिडर होंगी। उसी के अलावा जो आपके लिए काम कर रहा है वो है सिक्सटी थ्री मून्स लिमिटेड। ये एक बहुत बड़ी इन्वेस्टमेंट कंपनी है, इसके पास करीबन 500 करोड़ के एन सी डीज़ है और ये लगातार इस पूरे रिजोल्यूशन प्लान के अगेंस्ट में है। उसने लगातार आपके लिए बोला है और उस, क्योंकि उसका खुद का पैसा इतना लगा हुआ है, उसके पास इतने सारे एन सी डीज़ हैं, तो वो लगातार लोगों से अपील भी कर रहा है। उसने कुछ ही दिन पहले एक अपील भी करी थी कि वो उनके साथ जुड़े और यहाँ पे हमारी अपील एन सी एल टी में फ़ाइल करने में हेल्प करें, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग होंगे तो आपकी अपील और आपका केस स्ट्रांग होगा। हम लोग चाहेंगे, हम लोग, हमारी टीम लगी हुई है कि कैसे आप लोग सिक्सटी थ्री मून्स को कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, इसके बारे में भी अपडेट करेंगे। उसके लिए आप हमारे ट्विटर चैनल को ज़रूर फॉलो कर लें, ताकि हम लोग जब भी उसके बारे में अपडेट करें तो हम आपको ट्विटर पे अपडेट कर देंगे। और जैसा कि एक और जो पार्टी है जो इस केस के अगेंस्ट के फाइल करेगी अपील, वो है ओक ट्री कैपिटल। जी हाँ, मीडिया रिपोर्ट्स यही मानती है कि ओक ट्री कैपिटल वापस सीओसी के डिसीजन के अगेंस्ट में अपील करने वाली है। अभी आपके लॉयर क्या कहते हैं, देखिए वैभन गुलानी करके जो आपके लॉयर है, उनका कहना है कि देखिए किसी भी बैंक को अगर लेंडिंग कंटिन्यू करनी है, यानी लोन कंटिन्यू देते रहना है, तो उनके एफडी होल्डर्स का फुल पेमेंट रीपेमेंट होना बहुत ज़रूरी है। और मैं आपको बताना चाहूँगा DHFL कंटिन्यू जो लेंडिंग कर रहा है वो जनवरी 2020 से अपने लोन दे रहा है। तो अगर वो लोन देना चाहता है और ये बिजनेस में रहना चाहता है तो उसे एफडी होल्डर्स को पूरा पैसा देना पड़ेगा। अभी ये कहाँ लिखा है, ये नेशनल हाउसिंग बोर्ड जो कि आपका रेगुलेटर है एनएचबी, उसमें यहाँ पे रूल्स में लिखा गया है और ये एकदम लीगल है, इसमें कुछ भी हमारा नहीं है, कोई किसी लॉयर का ओपिनियन नहीं है। ये लॉ कहता है कि अगर बैंक को, एनबीएफसी को, डीएचएफएल को अगर लेन लेनदारी करनी है, मतलब लोन देते रहना है, तो उन्हें एफडी होल्डर्स का पूरा पैसा चुकाना ही पड़ेगा। अगर कोई एफडी होल्डर्स का पैसा पूरा नहीं चुकाता है तो वो लोन नहीं दे सकता है। तो ये सारी चीज़ें हैं जो शायद आरबीआई या फिर नेशनल कंपनी लॉ ट्रिब्यूनल या सुप्रीम कोर्ट में कंसिडर होंगी। और आपके जो लॉयर है वैभव गुलानी ने, उन्होंने कहा कि ज़रूरत पड़ने पर हम लोग सुप्रीम कोर्ट में भी जाएंगे। इसी के अलावा एनसीडी होल्डर्स के लिए क्या अपडेट है, देखिए एनसीडी होल्डर्स के लिए कांटेक्ट करने की कोशिश की गई कैटलिस्ट ट्रस्टशिप और आईडीबीआई ट्रस्टशिप से, तो उन लोग ने कोई अपडेट नहीं दिया है, कोई जवाब नहीं दिया है और ना ही उन्होंने कोई ऐसा इंडिकेशन दिया है कि वो फर्दर कुछ अपील करेंगे। और उसी के साथ मैं अगर आपसे बात करता हूँ, एक बहुत ही जो मैं बोलूँ कि कितना बड़ा इसमें लूप होल है जो कि यूज़ किया गया और कैसे लोगों का पैसा डुबाया जा रहा है, वो ये है कि जो आरबीआई की एक सब्सिडरी है नेशनल हाउसिंग बोर्ड, उसने एक तरीके की अपील फाइल करके यहाँ पे 100 परसेंट recovery करी है। जी हाँ, ये एकदम सही है। जहाँ बैंक्स को बाकी सबको 33 परसेंट मिल रहा है, एनएचबी को 100 परसेंट अपना पैसा रिकवर होगा, क्योंकि वो आरबीआई की सब्सिडरी है, उसे नुकसान नहीं होगा, वो सरकार की है। तो इस तरह की चीज़ें हैं, इसमें बहुत सारे लूप होल्स हैं, मैं आपको धीरे धीरे बता रहे बताता जा रहा हूँ। इसके बाद हम लोग बहुत सारे और वीडियो बनाने वाले हैं, जैसे इक्विटी शेयर होल्डर्स का क्या होने वाला है, उसी के अलावा येस बैंक का जो लोन एक्सपोजर है उसका क्या होगा, पिरामल एंटरप्राइज लिमिटेड पे इसका क्या फ़र्क पड़ने वाला है, और इसी के साथ बाकी सारी चीज़ें भी हम लोग DHFL से रिलेटेड अपडेट करेंगे। और जैसे ही इसका रिजोल्यूशन प्लान ऑफिशियली आ जाएगा तब हम एक एकदम कॉम्प्रिहेंसिव वीडियो बनाएंगे, एक एक चीज़ का एनालिसिस करेंगे। आप आप हमारे चैनल को बिल्कुल सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को दबा लीजिए। हम लोग बिल्कुल आपसे प्रॉमिस करते हैं जैसे ही हमें कुछ भी खबर मिलेगी, आपको लॉयर के डिटेल्स या फिर 63 मून से कैसे कांटेक्ट करें, ये सारे जो भी तरीके हैं, जैसा भी आप अप्रोच कर सकें ताकि आपकी बात पहुंच सके, इसके लिए हम लोग बिल्कुल अपडेट करेंगे। आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबा लीजिए। अगर आपको पसंद आया हो तो लाइक ज़रूर कीजिए और सभी DHFL के FD HOLDERS और NCD HOLDERS के साथ हमारा वीडियो शेयर कीजिए ताकि उन्हें पता चले उनके साथ क्या हो रहा है। और जैसा कि सभी लोग क्यूरियस होते हैं कि हमको कितना मिलेगा, हमको कितना मिलेगा, तो अगर हमारा वीडियो यूट्यूब के थ्रू नहीं पहुंच पाए तो आप शेयर करके इसे पहुंचाइए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। ये वीडियो यहीं ख़त्म होता है। आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद।